जएहिन दोस्तो, जेल को सजा काटने की जगए के तौर पर देखा जाता है, लेकिन इसका असल मकसद अपरादियों को सुधारना होता है जेल की एक अलग दुनिया होती है, और कई लोगों के मन में इस दुनिया के बारे में जानने की इच्छा भी होती है क्या आप जानते हैं कि भारत में कितने प्रकार की जेल है और उस जेल में किस प्रकार के कैदियों को रखा जाता है सेंट्रल जेल और जिला जेल में क्या अंतर होता है अगर नहीं जानते हैं आज हम आपको इनी सवालों का जबाब लेकर आए हैं दोस्तों वीडियो पर आगे बढ़ने से पहले यदि आप हमारे इस वीडियो पर नए है तो सब्क्राइब गरूर कर लें और साथी बेल आइकन को भी प्रेस कर दें हाई दोस्तों मेरा नाम है सुलील और आप देख रहे यस के नौलेज यूटूब चैनल दोस्तों सबसे पहले आपको बताते हैं कि भारत में कितने प्रकार की जेल होती है भारत में कुल आठ प्रकार की जेले होती है जो राजी सरकारों के अधिकार छेतर में आती है जैसे सुरच्छा, रहने की विवस्ता, मेडिकल सुविधाय, आज के लिए सरकारे समय समय पर केंदर सरकार की मदद लेती रहती है दोस्तो अब आपको सभी आठ प्रकार के जेलों के बारे में बिस्तार से बताते है नमबर एक, सबसे प्रमुख है सेंट्रल जेल दोस्तो सेंट्रल जेल में उन कैदियों को रखा जाता है, जिनने दो साल या अधिक की सजा हुई हो या जिनोंने किसी घिनोंने अपरात को अंजाम दिया हो सेंट्रल जेल में कैदि की नतिकता और सच्चाई भाल करने पर काम किया जाता है यहां बंद कैदी जेल में काम कर पैसे कमा सकते हैं हर राज्य में सिंट्रल जेल नहीं होती वहें कई राज्यों में एक से अधिक ऐसी जेल हो सकती है नमबर दो जिला जेल दोस्तों जिला जेल और सिंट्रल जेल में ज्यादा अंतर नहीं होता है जिला जेल उन राज्यों और केंदर सासित प्रदोसों के मुख्य जेल की भूम का निवाती है जहां सिंट्रल जेल नहीं होती है 2018 तके आकड़ों के मुताबिक भारत में 404 जिला जेल है उत्तरपदेश में सबसे ज्यादा जिला जेल है नमबर 3 उप जेल दोस्तो उप जेल उप मंडल अस्तर पर बनाये गए होते है हरियाडा मेघाले मरिपूर आधिराज्यों में उप जेल नहीं है फिलाल भारत में 600 से ज्यादा ऐसे जेल है नमबर 4 महिला कैदियों के एलक से बने है महिला जेल दोस्तो जैसा नाम से जाहिर है कि इन जेलों में क्योल महिला कैदियों को रखा जाता है महिला कैदियों की सुरच्छा के लिए इन जेलों का निर्मार किया गया है यहाँ पर काम करने वाले स्टाब में सारी महिलाएं होती है फिलाल देश भर में 24 महिला जेल है दिसंबर 2000 रखार तक की आंकडों के मुताबिक इन 24 जेलों में कुल 3,243 महिला कैदी बंद है वही देश भर में कुल महिला कैदीयों की बात करे तो यह संख्या 19,242 है दोस्तो ओपन जेल का नाम देखकर आप सोत रहे होंगे कि कोई जेल ओपन कैसे हो सकता है दरसल ये जेल ऐसे होते हैं जिन में दिवारे सलाखे और ताले नहीं होते यहां सुरच्छा वेवस्था भी कम होती है इन जोलों में उन कैदीयों को रखा जाता है जिनका वेवहार अच्छा हो और जो नीमों का खरा उतरते हैं यहां रखे जाने वाले कैदी खेती कर पैसे कमा सकते हैं 1962 में देश में पहले ऐसे जेल की सुरुआत हुई थी नमबर च्छा, नाबाली कपरादियों के लिए बने हैं बाश्टल स्कूल दोस्तों बाश्टल स्कूल एक प्रकार के यूथ डिश्टेंसन सेंटर होते हैं इन्हें भारत में आम तोर पर बाश्टल स्कूल के नाम से जाना जाता है इन स्कूलों में अपराद में सामिल नाबालिकों को रखा जाता है यहाँ पर उनके कल्यान और पुनर्वास आधी पर जोर दिया जाता है यहाँ उन्हें सिच्छा और वेकेशन ट्रेनिंग दी जाती है ताकि बाहर जाने के बाद उन्हें रोजगार मिल सके और वो अपरात से दूर रहें के नसासिस प्रदेशों में एक भी बाष्टल स्कूल नहीं है दोस्तो इस्पेसल जेलों में गुसपैट और अतंकवाद से जुड़े मामले के कैदियों को रखा जाता है इन जेलों में सुरच्छा के विशेश प्रबंद होते हैं इन जेलों में महिला कैदियों को भी रखा जा सकता है केरल असम महाराष्ट तमिलनाडू आज राज्यों में ऐसी जेले बनी हुई है दोस्तो अन्य जेल भारत में तीन ऐसी जेल हैं जो उपर लिखी किसी भी कैटेगरी में सामिल नहीं होती है ये करनाटक महाराष्ट और केरल में इस्तित है बाकी राज्यों में ऐसी जेल बिलकुल नहीं है दोस्तो अब आपको बताते देश में कुल कितनी जेले हैं 2016 में देश भर में 1442 जेले थी जो 2018 में घड का 1399 हो गई इन में से 628 सुप जेल, 404 जिला जेल, 144 सेंट्रल जेल, 17 ओपन जेल, 41 स्पेसल जेल, 24 महिला जेल, 19 बाश्टन स्कूल है तो दोस्तो हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स के माध्यन से जरूर बताईएगा तो दोस्तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिन